नमस्कार, SANSKRITI IAS के ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज बहुत दिनों बाद इस मंच पर मुलाकात हो रही है, तो आशा करता हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे। आज हम एक विशेष टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं जिसका नाम है e-RUPI. देखिए, जैसा आप सब लोग जानते हैं कि जब भी कोई समस्या आती है तो उस समस्या के समाधान में टेक्नोलॉजी की महत्वपूर्ण भूमिका होती है और वर्तमान दौर में टेक्नोलॉजी की भूमिका और बढ़ गई है। ये सब हम लोग पिछले दो साल से देख रहे हैं। तकनीक का प्रयोग कैसे फाइनेंशियल सिस्टम में हो सकता है, इस e-RUPI टॉपिक में हम लोग उस चीज़ को समझेंगे। सरकार के सामने क्या समस्या थी कि जिसका उपाय ये e-RUPI कर सकता है, ये e-RUPI क्या चीज़ है, कैसे काम करेगा, इन सब बातों पर आज विस्तार से हम चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं आज का टॉपिक जो है उसका इंडेक्स क्या है। आज हम लोग e-RUPI के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो e-RUPI की आवश्यकता क्यों हुई, e-RUPI है क्या चीज़, इसका एक इंट्रोडक्शन देखेंगे। फिर हम जानेंगे कि e-RUPI की विशेषताएं क्या हैं, ये कैसे कार्य करता है, इसका लाभ क्या होगा, as a consumer, as a company क्या लाभ होगा इसका, और ये डिजिटल करेंसी से भिन्न कैसे है। आप लोगों ने सुना होगा कि बीच में आरबीआई के गवर्नर ने डिजिटल करेंसी भारत में लॉन्च करने का हिंट दिया था, जो कि सेंट्रल बैंक के द्वारा अप्रूव्ड करेंसी होगी। ये क्रिप्टो करेंसी से अलग होगी। लेकिन क्या ये e-RUPI ही डिजिटल करेंसी है या फिर ये डिजिटल करेंसी से भिन्न है, तो इस बात पर मैं चर्चा करूंगा। और लास्ट में इस e-RUPI के संदर्भ में इसके समक्ष क्या चुनौतियां आएंगी, हम इनके बारे में जानेंगे। तो आज का जो टॉपिक है वो e-RUPI एक प्रीपेड वाउचर, इसके बारे में हम बात करने वाले हैं। आप सब लोगों को समाचारों के माध्यम से इतना तो पता चला होगा कि 2 अगस्त 2021 को, यानी हाल ही में, प्रधानमंत्री ने e-RUPI की शुरुआत की। तो e-RUPI पर प्रधानमंत्री ने जो कुछ बोला या इंटरनेट पर जो भी कुछ अवेलेबल है, थोड़ी सी भाषा क्लिष्ट हो सकती है, उसी को मैं सरल करने का प्रयास करूंगा और मैं कोशिश करूंगा कि आप लोगों को समझ में आ जाए ये आखिर में काम कैसे करेगा, हम इसका उपयोग कैसे कर सकते हैं। देखिए, आप लोग इस बात से सहमत होंगे कि वर्तमान में भारत में जो भी फाइनेंशियल सिस्टम कार्य कर रहा है उसमें टेक्नोलॉजी की भूमिका बढ़ गई है। आप लोग आज के समय में जो पेमेंट करते हैं, जब भी कहीं आप शॉपिंग करने जाते हैं तो डिजिटल पेमेंट का प्रयोग कर रहे हैं। कभी-कभी आप कैश में भी भुगतान कर लेते हैं, लेकिन डिजिटल पेमेंट अब किसी से छुपा हुआ नहीं है। एक आम आदमी भी डिजिटल पेमेंट करना जानता है। विभिन्न प्रकार के पेमेंट ऐप हैं जिनका प्रयोग करके वो पेमेंट कर सकता है, इंटरनेट बैंकिंग का प्रयोग कर सकता है। लेकिन अभी भी कुछ समस्या थी जिस समस्या के समाधान में e-RUPI सहायक हो सकता है। तो हम सबसे पहले उसी समस्या को जान लेते हैं। <clears throat> मेरा मानना है कि जब भी आप लोग कुछ पढ़ें, टॉपिक कोई भी पढ़ रहे हों, तो सबसे पहले आप लोगों को जो अप्रोच रखनी चाहिए वो वाई बिफोर व्हाट, इसकी अप्रोच रखनी चाहिए। जब भी कोई नई इनोवेशन होती है, नए नवाचार पर जब ध्यान दिया जाता है, तो पहले ये देखा जाता है उस इनोवेशन की आवश्यकता क्यों है, तब उस इनोवेशन में क्या होना चाहिए इस पर बात की जाती है। अर्थात अगर हमें समस्या पता होगी तो हम समस्या का निदान सही कर पाएंगे। तो वर्तमान में भी हम e-RUPI के बारे में जो टॉपिक पढ़ रहे हैं आज हम, उसमें क्या समस्या थी कि e-RUPI की आवश्यकता पड़ी और e-RUPI कैसे काम करेगा, अगर हम ये समझना चाह रहे हैं तो हम समस्या को पहले ठीक से जान लेते हैं। अब हम देखते हैं कि ये e-RUPI लॉन्च करने की आवश्यकता थी क्यों, क्या आवश्यकता हुई कि सरकार ने इस पर इतना प्रयास किया, टेक्नोलॉजी का यूज़ किया और इसको फिर लॉन्च किया गया। आप सब लोग जानते हैं कि भारत सरकार सब्सिडी के माध्यम से वंचित वर्ग की सहायता करने का प्रयास करती है। विभिन्न क्षेत्रों में सब्सिडी दी जाती है सरकार के द्वारा, केंद्र सरकार हो या राज्य सरकार, विभिन्न प्रकार की योजनाएं चलाती है जिसके माध्यम से वंचित वर्ग तक या गरीब वर्ग तक आवश्यक वस्तुएं पहुंच जाएं। उनको जीवन यापन के लिए जो जो नेसेसरी गुड्स हैं वो मिलनी चाहिए, मेरिट गुड्स मिलनी चाहिए। इसके लिए सरकार सब्सिडी पर बहुत खर्च करती है। सब्सिडी जनता तक पहुंचाने के लिए पहले होता था कि कैश के माध्यम से ही सब्सिडी पहुंचती थी, यानी मान लेते हैं कि किसी विद्यार्थी को स्कॉलरशिप देनी है तो स्कॉलरशिप उसके स्कूल में जाती थी, स्कूल में प्रिंसिपल उस विद्यार्थी को स्कॉलरशिप दे देते थे। लेकिन इस सब में बात छुपी हुई नहीं है कि भ्रष्टाचार बहुत होता था, लीकेज होता था, यानी जिस व्यक्ति तक वो सब्सिडी, वो सहायता पहुंचनी चाहिए उस व्यक्ति तक नहीं पहुंचती थी, और यदि पहुंचती थी तो भी उसकी राशि उतनी नहीं होती थी जितनी होनी चाहिए, जितना उसे आवंटित की गई है। अर्थात अर्थात भ्रष्टाचार और लीकेज के कारण सरकार तो सब्सिडी पर बहुत खर्च कर रही थी, लेकिन उस सब्सिडी का लाभ वास्तविक लाभार्थी तक नहीं पहुंच पा रहा था। इस समस्या के समाधान के लिए डीबीटी, डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर, ये आप सब लोगों ने सुना हुआ है। डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर की शुरुआत की गई, अर्थात सब्सिडी डायरेक्टली बेनिफिशियरी के अकाउंट में भेजी जाने लगी। इससे क्या होगा कि बीच में जो व्यक्ति इसमें से कुछ अमाउंट भ्रष्टाचार कर रहा था, या आप कह सकते हैं कि वो उसमें से लीकेज हो रहा था, अब उस लीकेज को हम कम कर सकते हैं। डायरेक्टली लाभार्थी के अकाउंट में सब्सिडी की राशि ट्रांसफ़र कर दी जाएगी। अभी आजकल देख रहे हैं प्रधानमंत्री ने किसानों के अकाउंट में डायरेक्टली अमाउंट ट्रांसफ़र करने की बात की है। बहुत सारी और भी योजनाएं चल रही हैं जिनमें अब डीबीटी का प्रयोग किया जाता है। लगभग 300 से अधिक योजनाएं डीबीटी के माध्यम से वर्तमान में चल रही हैं। या आप कह सकते हैं कि 300 से अधिक योजनाएं हैं जिनमें जो सरकार द्वारा दी जाने वाली सहायता है वो डायरेक्टली लाभार्थी के अकाउंट में पहुंच जाती है। तो ये तो अच्छी बात है। अब क्वेश्चन बनता है इसमें समस्या क्या है? जब सब्सिडी हमने वास्तविक लाभार्थी को पहुंचा ही दी तो हमने भ्रष्टाचार और लीकेज को तो बहुत हद तक कम कर लिया है, अब दिक्कत क्या है? अब समस्या ये है कि जब डीबीटी के माध्यम से सब्सिडी उस व्यक्ति के अकाउंट में पहुंचती है तो उस व्यक्ति द्वारा उसका उपयोग कहाँ किया जाता है ये अभी तक सुनिश्चित करना संभव नहीं है। मतलब हमने किसी को स्कॉलरशिप किसी विद्यार्थी तक पहुंचा दी, अब स्कॉलरशिप विद्यार्थी के खाते में पहुंची है तो सरकार ये मान करके चलती है, एज्यूम करके चल रही है कि विद्यार्थी द्वारा उस स्कॉलरशिप का और प्रयोग किया जाएगा आगे पढ़ाई करने में, कुछ इनोवेशन में, या अपनी जो शिक्षा से संबंधित उसकी आवश्यकता है उनको पूरा करने में। लेकिन व्यवहारिक तौर पर क्या होता है वो आप सब लोग जानते हैं। उस परिवार के द्वारा हो सकता है उस स्कॉलरशिप का प्रयोग कर लिया जाए, हो सकता है उस परिवार में किसी व्यक्ति के द्वारा उस राशि का प्रयोग, राशि का दुरुपयोग कर लिया जाए, ये संभव है। तो अर्थात सब्सिडी हमने उस अकाउंट में तो पहुंचा दी है, उस लाभार्थी तक तो पहुंच गई है, लेकिन उसका उपयोग सही जगह पर किया जा रहा है या नहीं, ये अभी तक सुनिश्चित करना संभव नहीं था। और इसकी वजह से सरकार दावा करती थी हमने सब्सिडी बहुत सारी नागरिकों तक पहुंचाई है, अकाउंट में भी पहुंची है। तो सरकार कहेगी देखिए देश विकास कर रहा है, वंचित वर्ग को सरकार की तरफ से लाभ मिल रहा है, इतने करोड़ लोगों को लाभ मिला, लेकिन फिर भी उन व्यक्तियों की या गरीबों की स्थिति में अधिक सुधार नहीं हो रहा। उसका एक बड़ा कारण यह भी था कि उस राशि का प्रयोग सही जगह पर नहीं किया जा रहा, जिस उपयोग के लिए उसे आवंटित किया गया था उस मद पर उसका उपयोग नहीं हो रहा। अब ये सुनिश्चित करना तो मुश्किल था। और दूसरी बात एक और अगर हम बात करें कि सरकार जो सब्सिडी ट्रांसफ़र कर रही है वो सब्सिडी उस व्यक्ति के पास पहुंचे जिस व्यक्ति को मिलनी चाहिए थी, वास्तविक लाभार्थी को मिलनी चाहिए थी तो वास्तविक लाभार्थी तक ही पहुंचे, और साथ-साथ उसका उपयोग सही स्थान पर वो कर पाए, उसमें किसी प्रकार का भ्रष्टाचार लीकेज ना हो। प्लस भारत में अभी भी पूर्णतया आप कह सकते हैं कि वित्तीय समावेशन का विस्तार हो नहीं पाया। लगभग 40% जनसंख्या अभी भी बैंकों से जुड़ी हुई नहीं है, वित्तीय व्यवस्था से जुड़ी नहीं है। उसके खाते में सब्सिडी पहुंचाना एक और चैलेंज है, चुनौती है। यानी या तो सब्सिडी हम चुनौती ये है कि पहुंचा नहीं पा रहे हैं उस व्यक्ति के अकाउंट में, और यदि पहुंचा दिया तो दूसरी दिक्कत है कि वो उसका सही उपयोग करेगा या नहीं, ये एक समस्या है। इस समस्या का हल कैसे किया जाए? क्योंकि जब आपको बैंक अकाउंट खुलवाना हो तो उसके लिए एक जटिल प्रक्रिया का पालन करना पड़ता है। हर व्यक्ति बैंक अकाउंट नहीं खुलवा पाता, और अगर बैंक अकाउंट खुलवा ले तो उसके लिए मिनिमम अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है, वो ना कर पाने के कारण उसका अकाउंट बंद हो जाता है, उस पर चार्ज लगने लग जाते हैं, पेनल्टी।
तो इस प्रकार की समस्याओं का उपाय ढूंढने के लिए सरकार ने एक और प्रयास किया जिसका नाम e-RUPI है। अब हम देख लेते हैं कि e-RUPI है क्या चीज़ और ये कैसे काम करेगा। तो मेरे ख्याल से आप लोग इस समस्या को समझ गए होंगे, तो ये क्या है और कैसे काम करेगा इसको समझना आसान रहेगा। देखते हैं e-RUPI का पहले हम इंट्रोडक्शन जान लेते हैं। <clears throat> e-RUPI भीम और यूपीआई प्लेटफॉर्म पर आधारित एक प्रीपेड ई वाउचर है। प्रीपेड पहले से पे किया हुआ एक ई वाउचर है ये, और ये ई वाउचर आरबीआई ने स्वीकृत कर दिया है। मैं बताऊंगा आपको ये कैसे काम करेगा, पूरी तरह से एग्जाम्पल के साथ समझ में आ जाएगा। पहले हम थोड़ा सा इसकी थ्योरी देख लेते हैं। तो भीम यूपीआई प्लेटफॉर्म पर आधारित एक आरबीआई द्वारा प्रीपेड ई वाउचर है, पहले से उसको पे कर दिया गया। अब कैसे पे किया, कैसे काम करेगा, उसको हम थोड़ी देर में समझ लेंगे। दूसरी बात, यह व्यक्ति विशिष्ट है और उद्देश्य विशिष्ट है, यानी जिस पर्पज के लिए ये दिया जा रहा है उसी पर्पज पर इसका प्रयोग किया जा सकता है, अन्य किसी स्थान पर इसका प्रयोग करना संभव नहीं है। जो मैं अभी आपसे बात कर रहा था कि विद्यार्थी को अगर हमने बुक्स खरीदने के लिए सब्सिडी दी या किसान को खाद खरीदने के लिए सब्सिडी दी, तो उस सब्सिडी का प्रयोग वह विद्यार्थी या किसान उसी स्थान पर कर पाएगा, उसी मद पर कर पाएगा जिसके लिए उसे सब्सिडी आवंटित की जा रही है। अन्य किसी स्थान पर अगर वो कोशिश भी करे तो भी उस धनराशि का प्रयोग नहीं कर पाएगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है इस पूरे टॉपिक की। तो व्यक्ति विशिष्ट यानी जिस व्यक्ति को दिया जा रहा है वही इसका प्रयोग कर पाएगा, और पर्पज स्पेसिफिक उद्देश्य विशिष्ट है, जिस उद्देश्य से सब्सिडी दी जा रही है उसी उद्देश्य के लिए खर्च की जा सकती है, अन्य किसी आवश्यकता की पूर्ति के लिए इस धन का प्रयोग नहीं हो पाएगा। तीसरी बात, यह क्यूआर कोड और एसएमएस स्ट्रिंग आधारित ई वाउचर है। क्यूआर कोड आप सब लोग जानते हैं क्योंकि आप लोग बहुत सारा डिजिटल पेमेंट आजकल कर रहे होंगे जो क्यूआर कोड की सहायता से विभिन्न कंपनियों के क्यूआर कोड को स्कैन करके आप पेमेंट कर लेते हैं। एसएमएस स्ट्रिंग भी, अर्थात एक एसएमएस आता है उसको भी स्कैन कर लिया जाता है और उससे भी पेमेंट हो जाती है। एसएमएस आप लोग फ़ोन में यूज़ करते ही हैं। तो क्यूआर कोड और एसएमएस स्ट्रिंग आधारित ई वाउचर है जिसे लाभार्थी के मोबाइल पर भेज दिया जाता है। और फोर्थ पॉइंट, इस कोड के माध्यम से सेवा प्रदाता के खाते में डायरेक्टली अमाउंट ट्रांसफर हो जाएगा। अब आप कहेंगे सर ये थोड़ा थोड़ा समझ में आया, ज़्यादा समझ नहीं आ रहा, ये कहना क्या चाह रहा है। मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को इतनी बात तो समझ आ गई है कि ये पर्पज स्पेसिफिक है, जिस पर्पज के लिए दिया जा रहा है उसी पर्पज पर यूज होगा, और दूसरी बात जिस पर्सन को दिया जा रहा है वही पर्सन इसका प्रयोग कर पाएगा। यहाँ तक बात क्लियर है। अब आप लोग समझना चाह रहे हैं कि ये कैसे काम करेगा, ये क्यूआर कोड या फिर ये जो लिखा हुआ है कि सेवा प्रदाता के खाते में, इसको हम समझेंगे।
उससे पहले मैं आप लोगों को कुछ इसकी विशेषताएं बताता हूं कि ये e-RUPI इसकी विशेषताएं क्या हैं। एक और ये फैक्चुअल जानकारी भी ले लेते हैं कि e-RUPI बनाया किसने। तो आप लोगों ने इस संस्था का नाम सुना होगा शायद एनपीसीआई, क्योंकि भीम ऐप यूपीआई जो सिस्टम क्रिएट किया गया, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, वो एनपीसीआई के द्वारा बनाया गया था, भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम। वर्तमान में जो e-RUPI की हम बात कर रहे हैं, ये NPCI, National Health Authority, Department of Financial Services यानी वित्तीय सेवाएं विभाग, Ministry of Health and Welfare, Family Welfare और बैंकों के सहयोग से ही बनाया गया। काम करेगा ये बैंकों के सहयोग से, बनाने में बाकी इन चारों संस्थाओं की भूमिका रही है। अब बैंकों के सहयोग से कैसे काम करेगा उसको हम समझ लेते हैं। ये एक फैक्ट था, प्रीलिम्स में शायद कभी आ जाए, अदरवाइज आपको ये पता होना चाहिए कि ये किस संस्था ने बना दिया गया। <clears throat> मैं इसकी विशेषताओं की बात करूंगा पहले, फिर इसके काम करने के तरीके पर देखेंगे। ये जो पूरी e-RUPI की व्यवस्था बनाई गई है ये पूर्णतया कैशलेस है, इसमें कैश का प्रयोग नहीं होगा। और दूसरी बात, ये कॉन्टैक्टलेस है। आपने देखा होगा कोविड नाइन्टीन में ये वर्ड बहुत पॉपुलर हुआ, कॉन्टैक्टलेस। आज के समय में आप जो भी कुछ ऑनलाइन खरीदारी कर रहे हैं वो कॉन्टैक्टलेस है। किसी रेस्टोरेंट में खाना खाने जाते हैं तो बोलते हैं कि कॉन्टैक्टलेस पेमेंट कर सकते हैं आप, यानी आपको कोई कॉन्टैक्ट नहीं करना दो व्यक्तियों का आपस में और ये आप पेमेंट भी कर लेंगे। सिमिलरली यहाँ भी e-RUPI की जो हम बात कर रहे हैं ये कैशलेस और कॉन्टैक्टलेस है। और इसके साथ ही जो ये पॉइंट आगे लिखा हुआ है इस पर आप ध्यान दीजिएगा, ये बहुत काम की बात है। बिना किसी कार्ड के, बिना किसी पेमेंट ऐप के या इंटरनेट बैंकिंग के आप ये प्रयोग कर सकते हैं। यानी e-RUPI का प्रयोग करके भुगतान भी हो जाएगा, कोई क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड नहीं चाहिए, प्लास्टिक मनी की आवश्यकता नहीं है, किसी तरह के पेमेंट ऐप की आवश्यकता नहीं है। वर्तमान में आपके मोबाइल में बहुत सारे पेमेंट ऐप होंगे, लेकिन कोई भी तरह की ऐप नहीं चाहिए, इंटरनेट की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और भुगतान भी हो जाएगा। तो ये इसकी महत्वपूर्ण बात है। अर्थात आप कह सकते हैं ये उन लोगों के भी काम आएगा जिनके पास बेसिक फ़ोन है, क्योंकि एसएमएस की सहायता से काम कर सकता है, क्यूआर कोड की सहायता से काम कर सकता है। वो कैसे काम करेगा उसे समझेंगे। नेक्स्ट बात, इसका प्रयोग एक ही बार हो सकता है, यानी जिस लाभार्थी को ये क्यूआर कोड दिया गया या एसएमएस मिला, वो उसका प्रयोग करके एक बार भुगतान कर सकता है। ऐसा नहीं वो मल्टीपल टाइम करेगा, हर बार के भुगतान के लिए उसको फिर से क्यूआर कोड दिया जाएगा, फिर उस क्यूआर कोड का प्रयोग करके वो पेमेंट कर पाएगा। एक क्यूआर कोड से वो एक ही बार प्रयोग कर पाएगा, एक ही बार उससे भुगतान कर सकता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इससे हम कह सकते हैं इसका मल्टीपल मिसयूज नहीं हो पाएगा, कोई इसका मिसयूज करने की कोशिश नहीं कर पाएगा।
थर्ड पॉइंट है, ये पूर्णतः सुरक्षित और विश्वसनीय है। सुरक्षित और विश्वसनीय होना बहुत आवश्यक होता है क्योंकि यहाँ पर मनी इन्वॉल्व है, पेमेंट सिस्टम इन्वॉल्व है, फाइनेंशियल सिस्टम इन्वॉल्व है, और जहाँ भी मनी बीच में आ जाए तो सुरक्षा हमेशा इंपॉर्टेंट है, एक व्यक्ति के लिए भी, सरकार के लिए भी और उन कंपनियों के लिए जो इसका प्रयोग करेंगी। तो इसको पूर्णतः सेफ बनाया गया है। लाभार्थी की जानकारी को इसमें गोपनीय रखा जाता है। जो लाभार्थी इस क्यूआर कोड का या कहें कि इस प्रीपेड वाउचर का प्रयोग करेगा उसकी जानकारी गोपनीय है। अन्यथा आप देखते हैं आजकल पेमेंट ऐप और जितनी विभिन्न प्रकार की आप एप्लीकेशन यूज़ करते हैं, आपकी जानकारी न जाने कहाँ कहाँ तक सर्कुलेट कर दी जाती है और फिर विभिन्न प्रकार के फ़ोन आने लग जाते हैं। तो यहाँ पर ऐसा नहीं होगा, आपकी जानकारी को पूर्णतः गोपनीय रखा जाएगा। <clears throat> अब इसको समझने के लिए मैं एक पूरा स्लाइड के माध्यम से आपको समझाऊंगा, लेकिन एक बात आप ध्यान रखेंगे, ये एक प्रीपेड ई वाउचर है। अब प्रीपेड वर्ड ध्यान रखें तो ये समझ में आने लगेगा कैसे काम करेगा। देखते हैं, इसको समझ लेते हैं इसका काम करने का तरीका। देखिए, मैं मान लेता हूं कि सरकार इस वाउचर को जारी कर रही है। ये सरकार सरकार इस व्यक्ति को कुछ सब्सिडी देना चाहती है, और सब्सिडी किस पर्पज़ के लिए देना चाहती है? वर्तमान में कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगवानी है। ये कहता है कि वैक्सीन मुझे लगवानी, तो सरकार ने कहा कि आप जाइए वैक्सीनेशन सेंटर में, फ्री में वैक्सीन लग रही है। तो ये कहता है मैं वहाँ गया था लेकिन लाइन बहुत लंबी है और चूँकि ज़्यादा भीड़ है इसलिए सोशल डिस्टेंसिंग का पालन शायद ना हो पाए, तो मुझे संकोच है और डर लग रहा है, तो मैं वहाँ नहीं जाना चाहता। तो ये प्राइवेट हॉस्पिटल में वैक्सीन लगवाना चाह रहा है। अब प्राइवेट हॉस्पिटल में वैक्सीन लगवाने के लिए इसके पास उतना पैसा था नहीं। मैं फ़िलहाल एग्जाम्पल में मान रहा हूँ कि सरकार इसको वो पैसा दे रही है। क्योंकि कोविड नाइन्टीन की बात करें तो सरकार कोविड नाइन्टीन के लिए तो पैसा नहीं देगी, लेकिन निजी संस्था भी चाहे तो वो भी इसको कोविड नाइन्टीन की वैक्सीनेशन के लिए कुछ पेमेंट दे सकती है। वो कैसे देंगे वो हम इस एग्जाम्पल से समझ लेंगे। और ज़रूरी नहीं आप कोविड नाइन्टीन का ही एग्जाम्पल लें, ये किसान हो सकता है तो किसान को सरकार खाद खरीदने के लिए सब्सिडी दे सकती है। तो किसी भी प्रकार की सरकार से मिलने वाली आर्थिक सहायता के ट्रांसफ़र के लिए इस e-RUPI का प्रयोग किया जा सकता है। तो देख लेते हैं इसको। <clears throat> अब मैंने माना कि सरकार इस व्यक्ति को कुछ मनी देना चाह रही थी ताकि ये हॉस्पिटल में जाकर के वैक्सीनेशन करा पाए। तो सरकार ने अपने बैंक को बोला, किसी भी एक बैंक को, इसमें 11 बैंक यहाँ पर इन्वॉल्व हैं, 11 बैंकों की सहायता से सिस्टम कार्य करेगा। तो 11 की लिस्ट आप लोगों को मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सरकार ने उन 11 में से किसी एक बैंक से कहा कि हम इस व्यक्ति को कुछ धन हस्तांतरित करना चाहते हैं। और किस लिए हस्तांतरित करना चाहते हैं? ताकि ये वैक्सीनेशन करा पाए। कहाँ वैक्सीनेशन कराने जाएगा? किसी प्राइवेट हॉस्पिटल में। कौन से हॉस्पिटल में जाएगा? तो उस हॉस्पिटल्स की लिस्ट पहले से बनाई हुई है और उस बैंक को दे दी गई। बैंक एनपीसीआई ने जो सिस्टम बनाया है, संस्था का नाम मैंने अभी आपको बताया था, जो डिजिटल पेमेंट सॉल्यूशन का ये पूरा e-RUPI वाला सिस्टम बनाया है, बैंक उस एनपीसीआई के सिस्टम के तहत एक क्यूआर कोड जनरेट करेगा। क्यूआर कोड भी हो सकता है, एक एसएमएस भी हो सकता है, जो मैंने पहले बोला। सरकार ने आदेश दिया बैंक को कि आप एक क्यूआर कोड जनरेट करिए और क्यूआर कोड इस व्यक्ति के मोबाइल पर आ गया। जरूरी नहीं है इसके पास कोई एप्लीकेशन हो या इंटरनेट हो, इसको केवल क्यूआर कोड मिल गया मैसेज के थ्रू। ये जो क्यूआर कोड मिला, इस क्यूआर कोड को ये लेकर के जाएगा हॉस्पिटल में। वहाँ जाके बोला इसने कि मुझे वैक्सीन लगवानी है, तो उन्होंने जब इससे पेमेंट मांगा तो इसने वो क्यूआर कोड दिखा दिया। हॉस्पिटल उस क्यूआर कोड को स्कैन करेगा। जैसे ही हॉस्पिटल उस क्यूआर कोड को स्कैन करता है तो इस व्यक्ति के मोबाइल पर एक ओटीपी आ जाएगा। आप उसे ओटीपी कह सकते हैं या कह सकते हैं एक कोड आ जाएगा, एक मैसेज आएगा। वो ओटीपी या वो कोड इस व्यक्ति द्वारा हॉस्पिटल को बता दिया जाएगा। ये क्यों आया है कोड? ताकि हॉस्पिटल उस व्यक्ति को वेरीफाई कर सके, उस मोबाइल को वेरीफाई कर सकते कि, कि यही वो पर्सन है जिसके पास क्यूआर कोड था। जैसे ही वो ओटीपी मिला, ओटीपी वेरीफाई हो गया, इस हॉस्पिटल को तुरंत रियल टाइम पेमेंट ट्रांसफ़र हो जाएगी। किसके द्वारा? सरकार ने पेमेंट दी थी बैंक को और बैंक इस हॉस्पिटल को पेमेंट दे देगा, इसके अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाएगी और हॉस्पिटल उस व्यक्ति को तुरंत वैक्सीन लगा देगा। यानी आप कह सकते हैं ये सारी प्रक्रिया मात्र कुछ मिनटों की है और जितनी देर में वैक्सीन लगवाने आपको टाइम लगा होगा या आपको टाइम लगेगा, उतने ही समय में इस व्यक्ति को भी वैक्सीन लग जाएगी। केवल क्यूआर कोड से इसने पेमेंट कर दिया। अब इसमें देखिए फ़ायदा क्या दिख रहा है आपको, जो मैंने अभी विशेषताएं बताई थी उसको इस सब एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। सरकार चाहती थी कि ये व्यक्ति वैक्सीन का ही, वैक्सीन ही लगवाए इस पेमेंट से, किसी और जगह पर इस पेमेंट का दुरुपयोग ना करे। अब ये व्यक्ति चाहकर भी इस पेमेंट का दुरुपयोग नहीं कर सकता है, क्योंकि जो इसको क्यूआर कोड जनरेट करके दिया गया था बैंक के द्वारा, वो ऐसा इस तरीके से डिज़ाइन किया गया था कि वो केवल और केवल हॉस्पिटल्स में ही चलेगा। कौन से हॉस्पिटल में चलेगा वो भी पहले से बैंक के पास लिस्ट थी, उन्हीं हॉस्पिटल्स में जाकर के इस क्यूआर कोड को स्कैन करवाएंगे तो ही पेमेंट हो पाएगा। <clears throat> अगर कुछ ग्रॉसरी की शॉपिंग करने लगे ये व्यक्ति तो संभव नहीं, वो क्यूआर कोड काम ही नहीं करेगा। आप ऐसा कह सकते हैं कि एक क्यूआर कोड इस व्यक्ति को दिया गया है और उसका दूसरा पार्ट इस हॉस्पिटल को दे दिया गया है, स्कैन करते ही सिस्टम मैच कर जाएगा।
तो पहली बात, धन का जिस उद्देश्य के लिए धन आवंटित किया जा रहा है सरकार के द्वारा या किसी कंपनी के द्वारा, उसी उद्देश्य के लिए इसका प्रयोग किया जाए। मनी का अगर प्रयोग सही जगह होगा तो आप कह सकते हैं कि गरीबों को जो आर्थिक सहायता दी जा रही है उसका लाभ भी मिलेगा। डीबीटी के माध्यम से हम इस सहायता को इस अकाउंट तक तो पहुंचा देते थे, इस व्यक्ति के अकाउंट में वो आर्थिक सहायता पहुंच जाती थी, लेकिन वो उसका प्रयोग कहाँ करता था ये उसी पर निर्भर था। आप कह सकते हैं उसका दुरुपयोग होता होगा, आपने ऐसा देखा भी होगा व्यवहारिक रूप से। दूसरी जो बात है इसमें कि सरकार केवल ऐसा नहीं कि सरकार ही यूज करेगी सिस्टम को, कोई भी निजी संस्था, कोई भी प्राइवेट कंपनी, कोई भी एनजीओ अगर इसका प्रयोग करना चाहे तो कर सकता है। जैसे मान लीजिए कि किसी व्यक्ति, किसी कंपनी को ये लगता है कि हमें 100 लोगों को वैक्सीन लगवानी है, हम 100 लोगों की वैक्सीन लगवाने में सहायता कर सकते हैं। तो एक तरीका तो ये क्लियर है कि वो खुद जा कर के गवर्नमेंट वैक्सीनेशन सेंटर पर फ्री में वैक्सीन लगवा ले, और दूसरा तरीका ये हो सकता है कि प्राइवेट कंपनी भुगतान कर दे और वो व्यक्ति जा कर के प्राइवेट हॉस्पिटल में लगवा ले। तो कंपनियां अब किसी व्यक्ति को भुगतान नहीं करेंगी। मैंने माना ये ए नाम की कोई कंपनी है, इस कंपनी ने बैंक को बोला कि हम 100 लोगों को वैक्सीनेशन कराना चाहते हैं। बैंक 100 क्यूआर कोड जनरेट करेगा और जिन 100 लोगों को तो वो वैक्सीन होनी चाहिए, वैक्सीन लगना चाहिए, उन 100 लोगों के मोबाइल पर वो क्यूआर कोड आ जाएगा। वो 100 लोग जाकर के हॉस्पिटल में जाएंगे और वैक्सीन इस तरीके से लगवा लेंगे। क्यूआर कोड स्कैन होगा, ओटीपी से वेरीफाई होगा और पेमेंट इस कंपनी के अकाउंट से माइनस हो जाएगा, डिडक्ट हो जाएगा और हॉस्पिटल्स के अकाउंट में पेमेंट पहुंच जाएगा। इससे इस कंपनी ने ना केवल गरीबों की सहायता कर ली, बल्कि आप कह सकते हैं कि वर्तमान पेंडेमिक के दौर में अगर बात करें कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए वैक्सीन भी लग रही है। तो e-RUPI का जो प्रयोग किया जा रहा है वो केवल सरकार के द्वारा नहीं किया जाएगा, निजी क्षेत्र या कोई एनजीओ या कोई व्यक्ति वो भी इसका प्रयोग कर सकता है। सिंपल तरीका उसका ये रहेगा। अब क्वेश्चन जो मैंने कहा था कि आवश्यकता ही आविष्कार की जननी होती है, आवश्यकता क्या थी जो मैं शुरू में समझा रहा था, मैं इसको यहाँ से फिर लिंक कर रहा हूँ ताकि और क्लियर हो जाएगा आप लोगों को। आवश्यकता क्या थी? सरकार के द्वारा खर्च की जाने वाली सब्सिडी की राशि, उसका पूर्णतया सदुपयोग नहीं हो पाता था, जिस धन जिस उद्देश्य के लिए आवंटित की जाती थी वहां उसका प्रयोग नहीं होता था। अब ऐसा करना सुनिश्चित हो पाएगा।
जो इसकी मेन ज़रूरत लग रही है। और दूसरी बात, <clears throat> चूँकि प्राइवेट कंपनियां भी इसका प्रयोग कर सकती हैं। अच्छा, आप में से अगर किसी ने प्राइवेट कंपनी में कार्य किया हो या आपके परिवार में कोई हो, तो आप लोगों ने एक शब्द कभी सुना या देखा होगा, वाउचर सोडेक्सो। ये नाम आप सो, आप लोगों ने शायद सुना हो। सोडेक्सो एक वाउचर होता है, प्राइवेट कंपनियां बहुत यूज़ करती हैं। ये सोडेक्सो एक कंपनी है। आजकल इन्होंने कुछ कंपनियां सोडेक्सो का कार्ड यूज़ करती हैं और कुछ कंपनियां इसका वाउचर दे देती हैं। यानी किसी निजी कंपनी के द्वारा अपने कर्मचारी को एक सोडेक्सो, सोडेक्सो कार्ड दे दिया जाता था और उसमें पहले से अमाउंट फिल कर दिया जा रहा है, यानी प्रीपेड है वो, प्रीपेड कार्ड। उस प्रीपेड कार्ड के माध्यम से वो कर्मचारी उस धन का प्रयोग अपने अनुसार कर सकता था। तो प्राइवेट कंपनियां, लेकिन बहुत चुनिंदा कंपनियां ऐसा करती थी जो सोडेक्सो कार्ड का प्रयोग कर रही हैं। लेकिन कोई छोटी कंपनी है, एमएसएमई सेक्टर की कंपनी है, उसकी सोडेक्सो तक पहुंच नहीं होती है, या वो कहते हैं हम इतना खर्च नहीं करना चाह रहे हैं, तो अब वह प्रक्रिया आसान हो जाएगी। तो इस पूरे एग्जाम्पल से मैं उम्मीद कर रहा हूँ आप लोगों को समझ आया होगा ये आखिर e-RUPI काम कैसे करेगा। <clears throat> जो मैं आपसे बार-बार बात कर रहा हूँ कि सरकार सब्सिडी पर धनराशि बहुत खर्च करती है और फिर भी उसका मिसयूज होता है, उसको हम एक बार देख लेते हैं, अमाउंट को भी समझ लेते हैं इससे। ये बजट है, बजट जो वर्तमान बजट प्रस्तुत किया गया था, बजट 2021-22, बजट का एक प्रोफाइल होता है, ये आप गवर्नमेंट की वेबसाइट से देख सकते हैं। <clears throat> एक तरफ इसमें रिसीट है, यानी कितना धन सरकार के पास आ रहा है, और इधर एक्सपेंडिचर है, कितना सरकार खर्च कर रही है। सरकार जो खर्च कर रही है उसमें से ये सारे आंकड़े लाख करोड़ में लिखे हुए हैं। लगभग 14.33 लाख करोड़ सरकार का स्कीम एक्सपेंडिचर है, योजनाओं पर सरकार खर्च करती है। योजनाएं बहुत सारी हो सकती हैं, आप लोग बहुत सारी योजनाओं के नाम जानते भी हैं, उसको भी फिर आगे कैटेगराइज कर दिया जाता है, central sector scheme, centrally sponsored scheme, core scheme वगैरह वगैरह। जितनी भी योजनाओं पर सरकार खर्च करती है उन्हीं में से आगे जाकर के हम देखें तो उसका एक हिस्सा सब्सिडी के रूप में जा रहा है, 3.7 लाख करोड़। इतना हिस्सा सरकार आर्थिक सहायता दे रही है, सब्सिडी। और सब्सिडी किस क्षेत्र में है? तो मेन जो सेक्टर है फूड सब्सिडी सबसे बड़ा हिस्सा है, 2.43 लाख करोड़। उसके बाद अगर अगला नंबर देखें 0.8 फर्टिलाइजर, 0.8 यानी लगभग 80,000 करोड़ रुपए उर्वरक सब्सिडी है। नेक्स्ट अदर्स के नाम से है 0.34, 34,000 करोड़ के आसपास, और बाकी पेट्रोलियम सब्सिडी लगभग 13,000 करोड़।
यहाँ से कभी-कभी UPSC प्रीलिम्स में क्वेश्चन भी पूछ लेता है कि सब्सिडी का क्रम घटता हुआ बढ़ता हुआ, वो आप बजट से और भी बहुत सारी चीज़ें आपको पढ़नी होती हैं। लेकिन ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका पर्पज़ ये है कि सरकार के द्वारा 3.7 लाख करोड़ सब्सिडी इस वर्ष दी जाएगी बजट 2021-22 के द्वारा, जो पता चल रहा है। इसका मतलब सरकार हर साल 3 लाख करोड़ के आसपास तो सब्सिडी हर साल खर्च कर रही है। तो फिर भी हम कह पाते हैं कि देश विकास नहीं कर रहा है, गरीबों का कोई खास भला नहीं हो पा रहा है, सरकार का पैसा पता नहीं आखिर जाता कहाँ है, इस तरह की आलोचना हम लोग कर लेते हैं। लेकिन आलोचना करने के पीछे अगर हम देखें कि दिक्कत किस में है, तो दिक्कत है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, वितरण प्रणाली में। सरकार ये दावा करती है कि हम धनराशि खर्च कर रहे हैं, और गरीब व्यक्ति भी दावा करता है कि सरकार ने कहाँ खर्च किया, हमें तो कुछ मिला नहीं। तो समस्या है वितरण व्यवस्था में। उस डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को ठीक करना ही हम कह सकते हैं कि भ्रष्टाचार को रोकना है। डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ठीक करने में e-RUPI महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकता है। पहले प्रयास किया गया था डीबीटी के द्वारा, अब डीबीटी से आगे एक कदम और बढ़ गए हैं, e-RUPI इसमें उस धन के सदुपयोग को सुनिश्चित करने का प्रयास करेगा। अब मैं जो बता रहा था आपको कि e-RUPI क्या है और हमने इसकी प्रोसेस को समझा। अब हम जरा इसको थ्योरेटिकली इसके लाभ देख लेते हैं कि e-RUPI के लाभ क्या होंगे। देखें, सरकार के द्वारा जो भी सेवा दी जा रही है उस सेवा की टारगेटेड और लीक प्रूफ डिलीवरी होगी। यानी जिस व्यक्ति को टारगेट किया गया लाभार्थी जो है वहीं तक सेवा पहुंचेगी। और लीक प्रूफ डिलीवरी मतलब समझ होंगे आप, पारदर्शी डिलीवरी होगी। पहले जो लीकेज होता था अब लीकेज नहीं होगा, क्योंकि धन का प्रयोग सही जगह किया जाएगा जिसके लिए उसे आवंटित किया गया। ये इसका इंपॉर्टेंट पॉइंट है और यही रीजन है, मैंने यहाँ पर एक वर्ड लिखा है, आप देख सकते हैं, डिजिटल गवर्नेंस। 2 अगस्त 2021 को जब प्रधानमंत्री जी ने इसे लॉन्च किया तो उन्होंने इस शब्द का प्रयोग किया, डिजिटल गवर्नेंस। अब आप इसको अपने गवर्नेंस वाले सेक्शन में भी यूज कर सकते हैं। डिजिटल गवर्नेंस का मीनिंग से ही, नाम से ही मीनिंग समझ में आ रहा है कि सरकार के द्वारा जो शासन प्रणाली चलाई जा रही है उसमें डिजिटलाइजेशन का प्रयोग, मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस जो सरकार का मोटो है उसको ये फुलफिल करने में सहायता प्रदान करेगा e-RUPI, क्योंकि हम यहाँ पर वितरण प्रणाली को सुधार रहे हैं, वितरण प्रणाली का सरलीकरण करने का प्रयास किया जा रहा है। एंड टू एंड ट्रांस जो ट्रांजैक्शन होगी वो पूरी तरह से डिजिटलाइजेशन है, डिजिटल ट्रांजैक्शन हो रही है। जो धन ट्रांसफर कर रहा है यानी सरकार, और जिस व्यक्ति तक पहुंच रहा है, और फिर फाइनली जो सर्विस प्रोवाइडर है, मेरे एग्जाम्पल में हॉस्पिटल सर्विस प्रोवाइडर था, हॉस्पिटल यहाँ सर्विस प्रोवाइडर है, ये लाभार्थी है, और ये धन का हस्तांतरण करने वाली संस्था प्राइवेट कंपनी या सरकार।
तो पूरी तरह से डिजिटल ही ट्रांसफ़र हो रहा है, कैशलेस है, कैश का कहीं यूज़ भी नहीं हुआ और वैक्सीन भी इस व्यक्ति ने लगवा ली है। नेक्स्ट, सेवा वितरण की न्यूनतम प्रशासनिक लागत है। नो डाउट जब हम करेंसी का प्रयोग नहीं करेंगे या हम उस वस्तु का भौतिक रूप से हस्तांतरण नहीं करेंगे तो प्रशासनिक जो लागत होती है वितरण व्यवस्था की वो कम हो जाती है। जैसे एग्जाम्पल अगर मैं आपको समझाऊं कि मान लेते हैं कि खाद्य सब्सिडी में सरकार गेहूं, चावल, दालें आदि वितरित करती है, तो गेहूं, चावल, दाल ये भौतिक वस्तु है, इनको एक स्थान से दूसरे स्थान तक यानी एफसीआई के गोडाउन से लेकर के और फिर लाभार्थी तक पहुंचाने की वितरण लागत बहुत ज़्यादा होती है। अगर हम इसके स्थान पर कैशलेस सब्सिडी प्रदान करने लग जाएं इस तरीके से, तो आप कह सकते हैं वितरण की तो बहुत कॉस्ट बच जाएगी। यानी भविष्य में आप ऐसा देख सकते हैं कि e-RUPI का प्रयोग कई सारे स्थानों पर सरकार करेगी, वितरण की लागत को न्यूनतम करता है। वर्तमान में जब इसे शुरू किया गया तो सबसे पहले इसे कोविड से संदर्भित जो सिनेरियो सिस्टम चल रहा है उसके लिए ये शुरू की गई है। e-RUPI जो प्रीपेड वाउचर है उसमें इसका प्रयोग किया जाएगा। 1600 हॉस्पिटल्स की चेन इसमें लिंक कर दी गई है, यानी सरकार या कोई भी व्यक्ति किसी को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन लगवाना चाहता है तो 1600 हॉस्पिटल में जाकर के लाभार्थी उस ई वाउचर का प्रयोग यानी e-RUPI का प्रयोग करके वैक्सीन लगवा पाएगा। तो शुरुआत में आप कह सकते हैं स्वास्थ्य संदर्भित ये e-RUPI का प्रयोग किया जाएगा, लेकिन भविष्य में इसको कई सेक्टर में प्रयोग किए जाने की संभावना है। सरकार इस पर विचार कर रही है और आप इसका अनुमान लगा सकते हैं कि कहाँ कहाँ ये प्रयोग होने वाली है। जैसे मैंने एग्जांपल एक फूड सब्सिडी का दिया। और लास्ट वाला पॉइंट जो मैं पहले भी आपसे कई बार कह चुका हूँ कि धन का उपयोग उसी कार्य के लिए होगा जिसके लिए वह आवंटित किया गया है। ये इसका सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट है। पहले होता था कि फार्मर को सब्सिडी दी जा रही है खाद खरीदने के लिए, लेकिन उसने उर्वरक ना खरीद के उसका कहीं और प्रयोग कर लिया। तो धन का दुरुपयोग ना हो, इसको रोकने के लिए ये e-RUPI सहायक होगा। आप ऐसे तो कह सकते हैं कि धन का ना केवल सही व्यक्ति तक, वो लाभार्थी तक पहुंचे, बल्कि उसका जो उद्देश्य है वो भी पूरा हो। सरकार ने जिस उद्देश्य से सब्सिडी दी है वो उद्देश्य भी पूरा हो। तो टेक्नोलॉजी का प्रयोग कैसे वास्तविक लाभार्थी को सहायता पहुंचाने में हो सकता है, वो हम इस e-RUPI के माध्यम से देख रहे हैं। जो मैंने ये आपको लाभ या महत्व बताए हैं, इन्हीं लाभ को हम और दूसरे तरीके से भी समझने की कोशिश करते हैं। देखें, उपभोक्ता को क्या लाभ होगा। सबसे पहली बात है कि उपभोक्ता को कॉन्टैक्टलेस पेमेंट मिल रहा है।
सरकार के द्वारा या किसी संस्था के द्वारा जो उसको भुगतान मिलना था वो पूर्णतः कॉन्टैक्टलेस है। इस क्यूआर कोड का प्रिंट आउट लेने की आवश्यकता नहीं है। जो मोबाइल पे क्यूआर कोड आ गया उसी क्यूआर कोड को या उस एसएमएस को जाकर के दिखा देना, आगे का काम सर्विस प्रोवाइडर का है। दूसरी बात, वाउचर को रिडीम कराना या भुनाना सरल है। जो वो क्यूआर कोड मिला, यानी जिसे हम प्रीपेड वाउचर कह रहे हैं, e-RUPI के नीचे आपने देखा था लिखा हुआ था प्रीपेड वाउचर। अब आप शायद प्रीपेड का मतलब अब तक तो समझ गए होंगे, पहले से पेड है वो, सरकार ने बैंक को पे कर दिया, आपको तो बस केवल एक कोड मिला है। तो ये जो प्रीपेड वाउचर है इसको रिडीम कराना आसान है, आपको जाना है बस सर्विस प्रोवाइडर को दिखा देना है, सर्विस प्रोवाइडर उसे स्कैन करेगा, ओटीपी पूछेगा और फाइनली पेमेंट डन। तो इसको रिडीम करना बहुत आसान है। बैंक अकाउंट या डिजिटल पेमेंट की कोई एप्लीकेशन हो ऐसा अनिवार्य नहीं है, इसकी आवश्यकता ही नहीं है। डिजिटल पेमेंट की कोई आवश्यकता नहीं है। आपके पास कोई पेटीएम, फ़ोन पे या गूगल पे इस तरह की किसी ऐप की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो अर्थात आप कह सकते हैं कि जो व्यक्ति स्मार्टफोन चलाना नहीं जानते या उसमें बहुत अपने आप को आ, मुश्किल महसूस करते हैं, उनको दिक्कत आती है, तो उनके लिए भी ये सहायक होगा। या ऐसे भी कुछ लोग हो सकते हैं जिनके पास स्मार्टफोन ना हो, उनके लिए भी ये e-RUPI के माध्यम से सरकार या संस्थाएं अपनी सहायता पहुंचा सकती हैं। ये एक इसका महत्वपूर्ण उपयोग रहेगा कि सुदूरवर्ती क्षेत्रों में रहने वाले लोग, जहां शायद स्मार्टफोन है तो इंटरनेट नहीं है, इंटरनेट है तो स्पीड इतनी नहीं आती है, अच्छी आती है, इलेक्ट्रिसिटी की प्रॉब्लम है या स्मार्टफोन ही नहीं है, तो ऐसे जो सुदूरवर्ती ग्रामीण क्षेत्रों में रहने वाले लोग हैं उनको भी इसका लाभ मिल पाएगा। ये इसका एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट रहेगा। और जो मैंने इसके साथ ही लिंक है कि बेसिक फ़ोन पर ये कार्य कर रहा है, तो आपके पास कोई स्मार्टफोन की होना अनिवार्यता नहीं रह जाती। ये तो थे इसके उपभोक्ता को क्या लाभ होंगे। इसी प्रकार से जो कॉरपोरेट सेक्टर है और जो सर्विस प्रोवाइडर है उनको क्या लाभ हो रहा है। कॉरपोरेट सेक्टर यानी जो निजी कंपनियां अगर ऐसा प्रयोग करती हैं e-RUPI का, तो उनके लिए क्या लाभ होगा। वो अपने कर्मचारियों को इस e-RUPI दे करके उनकी देखभाल कर सकती हैं। कर्मचारियों को उन्होंने कुछ पैसा दिया जो अभी तक सोडेक्सो चलता था, अब वो e-RUPI का प्रयोग कर सकते हैं। एक ऑप्शन मिल गया उनको, विकल्प मिल गया। दूसरी बात, कम लागत में भुगतान हो जाएगा। अभी तक वो कर्मचारियों को अगर सोडेक्सो या किसी प्रकार का वाउचर देते होंगे तो उसके लिए सोडेक्सो कंपनी को कुछ पे करते होंगे, अब उनको कुछ पेमेंट नहीं करना। प्राइवेट कंपनी के अकाउंट में से बैंक अमाउंट डिडक्ट कर लेगा और बैंक क्यूआर कोड जनरेट करके कर्मचारी को भेज दे देगा, तो लागत बहुत कम हो जाएगी। वाउचर भुगत भुनाने की जो प्रोसेस है उसको ट्रैक कर सकते हैं कि जिस कर्मचारी को उन्होंने जो वाउचर दिया उसने वाउचर को रिडीम कराया या नहीं कराया, और कराया तो कब और कहाँ। पहली बात, कहाँ तो पहले से फिक्स था कि वो वाउचर कहाँ रिडीम हो सकता है, पहले से ही प्रीपेड है, पहले से ही उसका पर्पज स्पेसिफिक ऑलरेडी वो डिसाइडेड है। तो कब रिडीम हुआ, कैसे रिडीम हुआ, ट्रैक कर सकते हैं, किसने रिडीम कराया, वो सारी चीज़ें ट्रैक हो जाएंगी। यानी एनपीसीआई ने सिस्टम इस तरीके से बनाया है। और अगर वो नहीं रिडीम कराता है तो वापस उस कंपनी के अकाउंट में अमाउंट फिर से रिफंड हो जाएगा। सुरक्षित है, कॉन्टैक्टलेस है, ये बात हम पहले से जान चुके हैं। तो कॉरपोरेट सेक्टर को भी इससे मदद मिलेगी, वो अपने कर्मचारियों को आर्थिक सहायता उपलब्ध करा सकेंगे। सर्विस प्रोवाइडर, यानी जो मेरे एग्जाम्पल में मैंने हॉस्पिटल को सर्विस प्रोवाइडर लिया था, सर्विस प्रोवाइडर का फ़ायदा क्या है, जैसे ही उन्होंने क्यूआर कोड स्कैन किया और ओटीपी से वेरिफिकेशन कंफर्म किया, तुरंत उनको पेमेंट मिल गया। ऐसा नहीं है कि वो हॉस्पिटल को बाद में सरकार को भेजना पड़ेगा, देखो जी आपकी तरफ से एक व्यक्ति आया था, वो हमने उसको वैक्सीन लगा दी, अब हमें पेमेंट कर दीजिए, फिर दो तीन महीने वो हॉस्पिटल वाले चक्कर काटते रहे। बिल्कुल नहीं, रियल टाइम पेमेंट सिस्टम है। तो इस सर्विस प्रोवाइडर को बिना किसी मीडिएटर और बिना किसी भ्रष्टाचार और आर्थिक लागत के तुरंत रियल टाइम पेमेंट मिल जाएगा। तो एक तरफ आप कह सकते हैं यहाँ पर तीन चार संस्थाएं इन्वॉल्व हैं। एक वो संस्था जो मनी ट्रांसफ़र कर रही है, वो कौन हो सकता है, सरकार या फिर प्राइवेट सेक्टर। इनका फ़ायदा क्या है इनको, कि ये तुरंत जिस व्यक्ति को पैसा देना चाह रहे थे उसी को पहुंचा और जिस पर्पज़ के लिए देना चाह रहे थे उसी पर्पज़ के लिए प्रयोग किया गया। दूसरा, लाभार्थी। लाभार्थी को फ़ायदा क्या हुआ कि जो क्यूआर कोड उसे मिला, उस क्यूआर कोड के माध्यम से वो तुरंत उसका उस मनी का प्रयोग कर सकता है और पूरी तरह से कॉन्टैक्टलेस और कैशलेस। फिर सर्विस प्रोवाइडर को फ़ायदा क्या हो रहा है, जो सर्विस प्रोवाइड कर रहा है, कि उसे रियल टाइम पेमेंट मिल गया। और फाइनली हम देखें अर्थव्यवस्था को इससे क्या लाभ है कि सरकार के द्वारा या किसी निजी कंपनी के द्वारा आर्थिक सहायता पर खर्च की जाने वाली राशि का सही प्रयोग हो पाएगा। तो हम कह पाएंगे कि वंचित वर्ग को जो सरकार उपलब्ध कराना चाह रही थी वो उपलब्ध हो पाएगा, फिर चाहे वो पोषक तत्व हो या वो किसानों के लिए खाद हो या विद्यार्थी के लिए किताबें, वो सारी बातें यहाँ पर पूर्णतया लागू हो पाएंगी। अब हम बात करते हैं कि क्या ये डिजिटल करेंसी है। डिजिटल करेंसी, देखिए सबसे पहली बात तो ये कि आप लोग जो यूज़ कर रहे हैं वो करेंसी है, आपके पास जो भी नोट हैं, सिक्के हैं, वो करेंसी हैं, आरबीआई द्वारा स्वीकृत हैं, आरबीआई द्वारा जारी किए गए हैं।
इसी तरीके से अगर केंद्रीय बैंक करेंसी जारी करे और वो डिजिटल फॉर्म में जारी करे, अर्थात केंद्रीय बैंक उसे कहीं भी कैसे भी प्रयोग करने की अनुमति दे, तब हम कहेंगे कि वो डिजिटल करेंसी है। वो डिजिटल करेंसी और e-RUPI दोनों अलग-अलग बातें होंगी। भारत में अभी तक डिजिटल करेंसी जारी नहीं की गई है, हालांकि इस पर विचार चल रहा है, इस पर चर्चा चल रही है, भविष्य में कुछ ना कुछ इससे रिलेटेड भी बात आएगी। e-RUPI सरकार या किसी निजी क्षेत्र के द्वारा दी जाने वाली आर्थिक सहायता है, जो क्यूआर कोड के माध्यम से किसी स्पेसिफिक पर्सन को स्पेसिफिक पर्पज के लिए दी जा रही है। लेकिन डिजिटल करेंसी तो कोई भी अर्न कर सकता है, कोई भी रख सकता है। आज जैसे आपके पास घर पे जो मनी रखा हुआ है या आपके अकाउंट में जो रखा हुआ है, इसी तरीके से आप डिजिटल करेंसी होल्ड कर पाएंगे और डिजिटल करेंसी को प्रयोग कर पाएंगे कहीं भुगतान करने में। लेकिन जो आपके पास मनी अभी है या जो मेरे पास मनी है, वो हमें सरकार ने दिया है या किसी निजी कंपनी ने सहायता के तौर पर दिया, ऐसा अनिवार्य नहीं है। तो e-RUPI और डिजिटल करेंसी दोनों अलग-अलग चीज़ हैं, इसको मर्ज करने की कोशिश ना करें। हाँ, e-RUPI आप ऐसा कह सकते हैं, e-RUPI डिजिटल पेमेंट सिस्टम का एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर है। डिजिटल पेमेंट सिस्टम को और बढ़ावा देने में e-RUPI का योगदान होगा। e-RUPI भारत के फाइनेंशियल सिस्टम में डिजिटलाइजेशन को और प्रमोट करेगा, ये आप कह सकते हैं। लेकिन e-RUPI एक डिजिटल करेंसी है, ये कहना गलत हो जाएगा। क्लियर है ये बात? तो ये डिजिटल करेंसी नहीं है, इसको आरबीआई ने डिजिटल करेंसी के रूप में स्वीकृत, स्वीकृति नहीं दी है। आप अगर कोई भी काम करके मनी अर्न करते हैं तो आपको e-RUPI के रूप में अर्निंग होगी, ऐसा ज़रूरी नहीं है। आप अकाउंट में आपकी सैलरी आएगी या आप कैश ले सकते हैं पेमेंट, जो वर्तमान में व्यवस्था चल रही है, ये e-RUPI उससे अलग है। और <clears throat> जो हम बात कर रहे थे कि e-RUPI के सामने क्या चुनौतियां आएंगी, कौन-कौन से चैलेंज e-RUPI को सिस्टम को इम्प्लीमेंट करने में लगेंगे। पहली बात तो ये कि इससे लोग अभी उतने, अ, इस संदर्भ में जागरूक नहीं हैं। ये वीडियो भी इसीलिए बनाया जा रहा है ताकि आप लोग भी इसके बारे में जागरूक रहें कि अगर आपको कोई e-RUPI दे रहा है तो तुरंत ले लें। तो पहली बात तो है जो समस्या वो है जागरूकता की कमी। लोग उतने अवेयर नहीं हैं कि e-RUPI है क्या, और अगर कोई बताने की कोशिश करे या उनको कुछ समझाने की कोशिश करे तो लोग उसमें इंटरेस्ट नहीं लेते, क्योंकि ये थोड़ा सा डिजिटलाइजेशन का युग है, हर कोई उसमें कंफर्टेबल अपने आप को फील नहीं करता। तो e-RUPI को लागू कराने में, इसके प्रचलन में पहली दिक्कत जो आएगी वो है जागरूकता के अभाव की। जैसा मैंने कहा कि e-RUPI का लाभ सुदूरवर्ती ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों को सब्सिडी पहुंचाने में मिलेगा, लेकिन उन लोगों को e-RUPI के बारे में पता तो हो। तो सरकार को इस संदर्भ में जागरूकता संबंधी अभियान चलाने होंगे। उसके लिए आज के समय में सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, बहुत सारे ऑप्शंस हैं, तो जागरूकता का अभाव एक बड़ी चुनौती रहेगा। दूसरी बात, खाली जागरूकता इस बारे में नहीं कि e-RUPI क्या है, इसका जो दूसरा फैक्टर, जो दूसरा हिस्सा है वो है इसकी प्रोसेस का, जो मैं भी आपको एग्जांपल से समझा रहा था। तो उस संदर्भ में आप कह सकते हैं कि पंचायतों की भूमिका हो सकती है। पंचायतों के माध्यम से अभियान चलाया जाए, जागरूकता फैलाई जाए कि e-RUPI है, सरकार या पंचायत जो भी राशि आपको दे रही है वो e-RUPI के माध्यम से मिल गई, आप उसको कैसे प्रयोग करेंगे, पूरी जानकारी एक संक्षेप में नागरिकों तक पहुंचाई जाए। आप और मैं जान लेंगे तो इससे काफ़ी नहीं है, हमें जिनको इससे लाभ पहुंचाना है उन लोगों को इसके बारे में जानना अति आवश्यक है। तो जागरूकता। दूसरी बात जो मैंने कहा कि सेफ्टी या सिक्योरिटी, हालांकि यहाँ पर लाभार्थी के लिए कोई रिस्क नहीं है। लाभार्थी को सरकार से e-RUPI का क्यूआर कोड मिला और उसने जाकर के कहीं उसको रिडीम कराना है, लेकिन जो सर्विस प्रोवाइडर है या जो बैंकिंग सिस्टम है या पूरा जो पेमेंट सिस्टम है, वो साइबर क्राइम आज के समय में आप देख रहे हैं कि एक बड़ा चैलेंज बन गया है। तो साइबर क्राइम से हमेशा इसको सेफ रखा जाए, ये एक चैलेंज रहेगा। हालांकि एनपीसीआई का कहना है ये पूर्णतः सुरक्षित और गोपनीय भी है, जानकारी पूर्णतः विश्वसनीय है, लेकिन साइबर क्राइम नए नए तरीके के क्रिमिनल लोग नए नए तरीके ईजाद कर लेते हैं, तो एनपीसीआई और सरकार को भी यहाँ पे देखना होगा कि इसकी सेफ्टी हमेशा बनी रहे ताकि लोगों का इस पर विश्वास बना रहे, ताकि कंपनियाँ इसे प्रयोग करें। ये तभी संभव होगा जब ये अत्यधिक सुरक्षित रहे। अन्यथा हम देखें कि जैसे वर्तमान में विभिन्न प्रकार के पेमेंट ऐप लोग यूज़ कर रहे हैं, आज लोग पेमेंट ऐप का यूज़ करने में घबराते नहीं हैं, ऐसे ही भविष्य में e-RUPI का भी प्रचलन ऑटोमेटिकली बढ़ने लगेगा। सरकार द्वारा इसके प्रचलन को बढ़ाने के लिए मेरे ख्याल से निजी कंपनियों को ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए। सरकार निजी कंपनियों को कहे कि वो अपने कर्मचारियों को e-RUPI के माध्यम से जो भी कुछ सहायता या कुछ अलाउंसेस देना चाहती हैं, तो निजी कंपनियां अगर इसका प्रयोग करेंगी तो धीरे धीरे इसका प्रचलन बढ़ने लग जाएगा। जैसे सोडेक्सो के बारे में निजी कंपनियों में सब जानते हैं कर्मचारी, ऐसे ही इसके बारे में भी धीरे धीरे जानने लगेंगे और फिर जाकर के वो कहीं इसको रिडीम कराएंगे तो वो दुकानदार भी इसके बारे में जानने लगेगा, वो पर्टिकुलर सर्विस प्रोवाइडर भी इसको जान जाएगा और इसका प्रचलन धीरे धीरे बढ़ जाएगा। तो मेरा ऐसा मानना है कि e-RUPI सरकार द्वारा, निजी क्षेत्र द्वारा अपने कर्मचारियों को या नागरिकों को या वंचित वर्ग को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराने में क्रांतिकारी कदम हो सकता है, बशर्ते कि इसका कितना ये प्रचलन में आ पाता है, सरकार इसको कितना प्रचलित कर पाती है और सेफ्टी इसकी इम्पोर्टेंट हो, तो सेफ्टी को बनाए रखना और प्रचलन को बढ़ाना ये सरकार के लिए अति आवश्यक रहेगा।
तो मैं मान रहा हूँ कि आप लोगों को ये टॉपिक पूरी तरह से समझ में आ गया होगा। e-RUPI एक प्रीपेड ई वाउचर है, पहले से पेड है। जो आपको पेमेंट करना चाहता है उसने पहले से एक प्रीपेड वाउचर आपको उपलब्ध करवा दिया बैंक की सहायता से। और जो इसके नाम नीचे लिखा है ट्रूली कैशलेस है और कॉन्टैक्टलेस है। तो ये तो इतना तो आप देख रहे हैं कि इमेज में ही लिखा है, बहुत सारी बात तो उस इमेज के माध्यम से ही पता चल जा रही है। और e-RUPI जिस तरीके से लिखा है इसमें आप देख रहे होंगे यूपीआई जो यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस है, उस यूपीआई के प्लेटफॉर्म का यूज़ करके इस e-RUPI को ईजाद किया गया है। तो ये एक नई इनोवेशन है और मैं ये कहूँगा कि अच्छी इनोवेशन है। फाइनेंशियल सिस्टम में ऐसी तरह की, इस तरह की इनोवेशन होती रहें तो फाइनेंशियल सिस्टम और ज़्यादा मजबूत होता है। और डिजिटलाइजेशन करना वर्तमान युग की ना केवल आवश्यकता है बल्कि अनिवार्यता भी है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों को आज का ये टॉपिक पूर्णतः समझ आ गया होगा। फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ, तब तक आप इस पर अध्ययन करें और अपना पूर्णतः ख्याल रखें। धन्यवाद।